हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Mantu sir. आज हम लोग बात करेंगे दो महत्वपूर्ण तथ्य की, जो शायद आपको जानकारी हो। पहला है आपका फुल फॉर्म ऑफ ग्रामर और दूसरा है आपका कि लैंग्वेज और subject में क्या अंतर है। तो अगर ये दोनों आपको जानना है तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं ग्रामर की, जिसका हिंदी होता है व्याकरण। तो what is grammar, तो इसके बारे में चलिए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जी, जी से क्या हुआ आपका ग्रोथ, ग्रोथ मीन्स विकास। आर, आर से रियल वास्तविक। ए, ए से हो गया आपका एटीट्यूड विचार। एम, एम से आपका हो गया माइंड मस्तिष्क। एम, एम से मैन मानव। ए, ए से आपका हो गया एम्पल पर्याप्त और आर से हो गया आपका रेंज क्षेत्र। ठीक है, जी से आपका हुआ ग्रोथ विकास, आर से हो गया रियल वास्तविक, ए से हुआ एटीट्यूड विचार, एम से हो गया माइंड मस्तिष्क, एम से हो गया मैन मानव, ए से हो गया एम्पल पर्याप्त और आर से हो गया रेंज यानी कि क्षेत्र। तो अब इसका हिंदी देखते हैं कि इसका हिंदी हुआ क्या, इसका अर्थ हुआ क्या। मानव मस्तिष्क एवं उसके विचारों का पर्याप्त क्षेत्रों में वास्तविक विकास ही व्याकरण है। दूसरा आपका है कि नियमों का समूह जो यह बताता है कि किसी भाषा में शब्दों का उपयोग कैसे किया जाता है। ठीक है, पहला आपका क्या है कि मानव मस्तिष्क एवं उसके विचारों का पर्याप्त क्षेत्रों में वास्तविक विकास ही व्याकरण है। और दूसरा क्या है कि नियमों का समूह जो यह बताता है कि किसी भाषा में शब्दों का उपयोग कैसे किया जाता है, ये कौन बताता है? ग्रामर। अब थोड़ा सा यहाँ पे एक और चीज़ समझ लिया जाए कि ग्रामर के भाग कितने होते हैं, तो पांच भाग होते हैं। पहला आपका है ऑर्थोग्राफी वर्ण विचार, एटियोमोलॉजी शब्द विचार, सिंटैक्स वाक्य विचार, पंक्चुएशन चिन्ह विचार, प्रसोडी छंद विचार। तो अभी तक हमने ग्रामर का फुल फॉर्म समझा। अब बात करते हैं एक और इम्पोर्टेंट बात जो मैंने बोला है अभी कि लैंग्वेज और subject में क्या अंतर है। तो देखिए सिंपल सी बात है, लैंग्वेज उसे बोलते हैं जिसे लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। अब पढ़ने का मतलब बोलना, बोलने के यूज़ में यानी बोली के रूप में जिसे यूज किया जाता है, जैसे हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, ये आप लिखते भी हैं और एक भाषा के रूप में प्रयोग भी करते हैं। तो ये कौन सा पेपर आपका हो गया? लैंग्वेज पेपर, यानी कि इन चारों को बोला भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। अब एक प्रश्न ये होता है कि लैंग्वेज और subject में अंतर क्या है। तो देखिए लैंग्वेज जो होता है ना, बोलते समय यदि कुछ अशुद्धियाँ हो जाती है तो उसे नज़रअंदाज कर दिया जाता है, किस में? लैंग्वेज में। लेकिन subject के साथ ऐसा नहीं होता है, subject में गलतियों पर ध्यान दिया जाता है। जैसे subject पेपर आपका हो गए हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स, इकोनॉमिक्स, ये सब जो है वो subject है, क्योंकि इन्हें बोला यानी कि भाषा के रूप में नहीं जाता है। तो ये आपका हो गया क्या, लैंग्वेज और subject में मुख्य अंतर जो है।
तो आज आपने क्या जाना, दो महत्वपूर्ण बातें, एक तो फुल फॉर्म ऑफ ग्रामर और दूसरा लैंग्वेज और subject में क्या अंतर है। तो इन जो दो पॉइंट्स है इसे आप अच्छी तरह से देखिए और इसे कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, धन्यवाद।